पंद्रा जून दो पहट दो वजे गल्वान खाटे हिमालाई की उचाईएं उपर भार्तिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलागा गॉर्पल एमत बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पूस्ट से जंडा नदारत है सर देखिये वहां और भी है परवतो पर उस दिन वाजी कमांडो अकेले लिए दुश्मन जैनिकों ने गिपे पक्थलों की आज लेकर वाजी युनिट पर भवा बोल दिया कबिन बेसकर स्कॉर्ट थ्री का भार गे शेंद में घुस पैटियों से सामना हुआ स्कॉर्ट थ्री का दुश्मनों के सामना हुआ लेटनेंट सिंह की पिजूल 3-3 को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा रोखे भूस खलंग से गिरे पत्थर और चट्टा और अंधेर आचा छे गंडे पाद जब लेटनेंट सिंह की आख खुली तो उनका सर चप्रा रहा था पहार से हुई पत्थरों की उस बोचार से खरोचों और धाणों के साथ उनके सर पर भी चोड़ाई था अहमद धिलो रभी इनकी हालत इन दोनों फॉजी भाईयों से बैतर थे जो उनके पास फॉजब में शही हो जाए हम सदम उस जिन्दा तो थे भारतिय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फॉजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी मैं ऐस होने ही नहीं दूँगा बहादुरी भाईचारे और भारत के लिए फॉजी जहां एक उस पैठिया होता है वहां और भी होते हैं वोब यू जोल यह प्राबुई गुद्वाइचारे नहीं होता है कॉर्परल तुम कहां हो मैं अपनी तीम को धून लोगा और फिर हम आपनी तीम को धून लोगा आम इन बेहुदा लोगों को वापस घर भेज़ देंगे अब और भुस पैठिये यहां क्या कर रहे है कि अच्छार एक अब अच्छाब करेंगे करें लोगा यह कुयाम बौदा पेट्रोल तो नहीं है तुम काईरो ने मेरे आदमियों को कहां चिपा रखा है जारो चारां बादरोण के पक्रखार्ट एक भादरों को कायरों, तुम हमेशा तो नहीं भाग सकते शायद इनके ओफिसस के पास कोई जलाब होगा जढ कि काया जलाब है अबच्छिटर व्हण उलाब है अबपित्वर लॉट्टर वाग साफ नख लॉगर व्हष्द इनके आनके जलाब है तबंवब यह भुक्राव उनके घ्लाब है लुद इनके जलाब है हुआ हुआ है मुझे ये कुछ ठीक नहीं लग रहा है फौजी कभी अपना मिशन अधूरा नहीं छोड़ता बॉर्डर अब नजदीक ही है मेरे साथ ही ज्यादा दूर नहीं होंगे हुआ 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 है लार बॉर्ण ज्यादए अधरे भी लिए वह रार रॉआ रॉआ छॉआ मैं अपने साथियों को निराज नहीं कर सकता मेरे भायू तुम जहां भी हो मैं तुम्हें ढूंडूंगा लेकिन हो सकता है कि लेटनेंट सिंग का स्क्वाड वहां कैद हो एक टेंट लाल टेन की रोशनी में चमक रहा है ये तलास शुरू करने के लिए एक अच्छी जगा हो सकती है उस छोटे से टेंट की तंग जगा में एक साइट टेबल, एश्ट्वे, एक जलती हुई सिगरेट और कुछ बक्सों के उपर गैस वाली लाल टेन रखी थी पर सबसे ज़रूरी था एक कैदी जो रस्सियों से बंधा हुआ था रवी! लेटनेंट सिंग की डुकडी का सबसे कम उम्र का जवान, जिसे इतनी बुरी तरह पीटा गया, कि उसका चहरा काला और नीला पड़ गया उसमें शायद थोड़ा होश बाकी था सर, उन्होंने दुसरों को बंदी बना दिया रवी ने कहा रिपोर्ट बाद में फॉजी, पहले तुम्हें छुडाना होगा नहीं सर, दुसरों को आपकी मुझ से ज़्यादा जरूत है मैं किसी को पीछे नहीं छोड़ता फॉजी लिफटनेंट सिंग, रवी के पैरों से रसी खोलने लगते है देर हो गए सर, पीछे देखे एक दुश्मन सिपाही टेंट में आता है और लिफटनेंट सिंग को पीछे से पकड़ लेता है टेंट में उनके बीच संघर्ष होता है और बगसे गिर जाते हैं बगसों पर रखी लाल टेंड गिरकर टूट जाती है और उससे गैस निकलने की आवाज के साथ हवा में बद्दू फैल जाती है रवी निकलो यहां से लिफटनेंट सिंग रवी को खोलना चाहते हैं पर देखते हैं कि वो बेहोश है रवी कोई प्रतिक्रिया रही लिफटनेंट सिंग लड़ रहे थे पर जवान तब तक बुरी तरह बेहोश हो गया था लिफटनेंट सिंग उस जलते टेंड से बच निकले नहीं से दूसरों को आपकी मुझ से ज़ादा ज़रूत है रवी की ये शब्द लिफटनेंट सिंग के कानों ने गूंज रहे थे लगता है आज मुझे लेसिक के उस पार जाना होगा नोमो प्लेंग तो जाँ ऀुट ब Sor 54 इंक की य खना होज ब मुझे ख्रा करें लिफटना कर नहीं से लिशका नहीं जाफॉ़छ झाल मिझे विखथान 동ह् 괜찮bat अग्णा के दूले के लादी दूले के लादी रखा रादी है जब ख़ो अग्ड़ वे दिन दूले के लिए एक आखरी कोशिश और फिर हम सब घर जा सकते हैं वो हमेशा तो उन बॉड़र्स के पीछे चिपकर नहीं रह सकते हैं युदि शिवी लास्ट लॉड़र्स दानी और नहीं रह सकते हैं प्रवश्प्अनर रह सकते हैं युदि हैं ज कि अ कि कि अ किवार दॉब एप कि कि अ यू थिंग concept अजूँ युब गुब एकOC अ कि अजूँ एक जूप अजूँ से एक इसे जूब हुआ है कि अढ़ माई माई पाज़ नीट को अँआ, कि अगा इसा उग्टोरी तिर को अज़गा की विला माई अज़ा प्लवाब वुछाब एप टुटाब प्लवाब इप थे हैं अगे आ एगा शॉटाब एग ते ए अचो जिजए एगा राते जब हैं दो जब डेर तो जब हाद अपने भाईयों को बचाना मेरा फर्ज है और उन्हें पकड़ने वालों को मारना मज़ा उन्होंने मेरे आद्मों को जहां भी क्याद करके रखा है मैं पता लगा लोगा अब अबिस मेरे राधो बेश करके उन्हें बालों कि अबिसा Meh अब ए लोजएक कि अचल हम साथ लड़ेंगे और हमें साथ मरने का भी अगर मैं मरता तो मैं उन्हें याद रखने के लिए कुछ ना कुछ दे कर मरूंगा के लड़ें लंगच से एल मैं बड़ेंगें इसका breakout कर मीज़ेंन। कैसा अजया आ द मारें लोगर से खां। कर दो कर दो कर दो कर दो मैं अपने आदमियों को ढूंट कर ही दम लूँगा चाहे कैम्प में उनकी पूरी आमी ही क्यों न हो मैं करीब पहुच रहा हूँ वो डर कर भाग रहे है आप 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 मौब कर अब आप आप कर पॉ हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है प्रषक्रपब ये लेसे के इस पार आना उनकी सबसे बड़ी गलती थी अबस, यही अन्ट में लुड़ागगे अबस, यहीज है अबस, यहीज अबस, यहीज अबस, यहीज़ागे और्यड़ागे और भीज़ागे झाल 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 मेरे देश और भाईयों के लिए मैं जान की बाजी लगा सकता हूँ व्दश्ट गायों के लाज़ का, व्द़िए सकता हुपा झाल व्द़। झाल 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 सर मुझे तो लगा कोई नहीं आएगा निडर और एक जुट भूलना मत अहमद बस एक काम करना बागी है इसे इसकी सही जगें पहुचाना है रवी करन सुनील और जावेद के लिए वो इसे घर वापस पहुचाने के लिए शहीद हुए सर आज आपने मेरी जान बचाई है समझ नहीं आता मैं आपका शुक्रिया कैसे अदा करूँ मुझे शुक्रिया मत को एहमद फौजी यही तो करते हैं जहां भी भारतिय धोज लहराता है वहां हम अपनों की हिफाज़त करते हैं मुझे गर्व है मैंने आपके साथ इस देश क सीवा की है सर अभी काम खत नहीं हुआ है अभी तो बहुत कुछ करना बाकी है